पाकिस्तान ने एक बार फिर संघर्ष विराम समझौते का उल्लंघन करते हुए जम्मू कश्मीर के अखनूर में भारतीय चौकियों पर गोलीबारी की, जिसमें BSF का एक जवान घायल हो गया। यह घटना बुधवार को रात करीब दो बजकर पच्चीस मिनट की है। BSF के जवानों ने भी जवाबी कार्रवाई की। यह घटना ऐसे समय में हुई है जब जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव होने वाला है। जम्मू कश्मीर के अखनूर में पाकिस्तान की तरफ से हुई गोलीबारी में BSF का एक जवान घायल हो गया। पाकिस्तानी सैनिकों ने बुधवार को यहां सीमा पर संघर्ष विराम समझौते का उल्लंघन करते हुए भारतीय चौकियों पर गोलीबारी की। यह घटना रात करीब दो बजकर पच्चीस मिनट पर हुई है। पाकिस्तान लगातार संघर्ष विराम उल्लंघन कर रहा है। जानकारी के मुताबिक BSF के जवानों ने भी जवाबी कार्रवाई की है। इस हमले में किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है। उन्होंने बताया कि जवान हाई अलर्ट पर हैं और अंतर्राष्ट्रीय सीमा तथा नियंत्रण रेखा पर कड़ी निगरानी रख रहे हैं। इससे पहले नौशहरा में सेना को बड़ी कामयाबी मिली थी। जवानों ने नौशहरा में घुसपैठ की कोशिश कर रहे दो आतंकियों को मार गिराया था। मारे गए आतंकियों के पास से दो ए के फोर्टी सेवन, एक पिस्तौल सहित भारी मात्रा में हथियार भी बरामद किया गया था। आर्मी से जुड़ी मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।